Sitaphal, जिसे शरीफा भी कहा जाता है, शरद ऋतु में मिलने वाला एक प्रकार का फल है जिसे आमतौर पर शुगर एप्पल या Custard apple के नाम से भी जाना जाता है। सीताफल की खेती किसानों के लिए किसी अवसर से कम नहीं है, क्योंकि सीताफल का खाने के अलावा व्यापारिक तौर पर भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसके बीजों से तेल निकाला जाता है जो साबुन और पेंट बनाने में काम आता है। इसके अलावा इसके गूदे को दूध में मिलाकर आइसक्रीम तैयार की जाती है। और दोस्तों, अगर आप भी इसकी खेती कर अच्छा लाभ कमाना चाहते हैं तो आज की हमारी इस वीडियो को ज़रूर देखिए। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सीताफल की खेती कैसे होती है और आपको क्या-क्या बातें ध्यान में रखने की आवश्यकता है जिससे आपका भी बिजनेस बड़ा हो सके। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं सीताफल की कितनी किस्में होती हैं और ये मुख्य रूप से कहाँ पाया जाता है। हालांकि पहले ये माना जाता था कि ये भारत का मूल फल है, लेकिन ये पेड़ बहुत पहले ही अन्य देशों से लाया गया था। बाद में इसकी खेती पूरे भारत में की गई। भारत में इसकी खेती महाराष्ट्र, झारखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, असम और आंध्र प्रदेश में ज्यादा होती है। बात करें इसकी किस्मों की तो स्थान, फलों के आकार, रंग, बीज की मात्रा के आधार पर हमें अलग-अलग किस्में देखने को मिलती हैं। इसमें बालानगर, अर्कासहन, लाल शरीफा और मैमथ कुछ एक लोकप्रिय किस्में हैं। वैसे तो इस फल के लिए कोई विशेष जलवायु की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन शरीफा एक उष्णकटिबंधीय जलवायु का पेड़ है। इसकी अच्छी पैदावार के लिए शुष्क और गर्म जलवायु के क्षेत्र का ही चुनाव करें, क्योंकि इसके पौधे अधिक गर्मी में आसानी से विकसित होते हैं। लेकिन अधिक समय तक पड़ने वाली तेज सर्दी इसके लिए अच्छी नहीं मानी जाती, क्योंकि ज्यादा सर्दी से इसके फल सख्त हो जाते हैं और वे पक नहीं पाते। चलिए अब जानते हैं सीताफल की खेती के लिए किस तरह की मिट्टी की आवश्यकता होती है। सीताफल की खेती 7 से 8 pH की अनुपजाऊ और पथरीली मिट्टी में की जाती है। इसका मतलब यह है कि इसे लगभग सभी तरह की मिट्टी में उगाया जा सकता है, लेकिन अच्छी पैदावार के लिए उचित जल निकासी वाली दोमट मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है। अब समझते हैं सीताफल की खेती के लिए खेत कैसे तैयार किया जाता है। सीताफल के पौधों की रोपाई से पहले खेत में गड्ढे तैयार करने होते हैं। गड्ढे तैयार करने के लिए समतल खेत में 3 से 4 मीटर की दूरी रखते हुए 2 फीट चौड़े और 1 फीट गहरे गड्ढे तैयार कर लें। गड्ढों को पंक्ति में तैयार करें और प्रत्येक पंक्ति के बीच 3 मीटर की दूरी बनाकर रखें। गड्ढों के तैयार हो जाने के बाद उसमें जैविक और रासायनिक खाद की उचित मात्रा डालकर उसे अच्छे से मिट्टी में मिला दें। उसके बाद गड्ढों की सिंचाई कर दें। इसके बाद इन गड्ढों में पौधों की रोपाई कर दीजिए। इसके पौधों की रोपाई का सबसे उपयुक्त टाइम जुलाई का महीना है, क्योंकि बारिश का मौसम होने की वजह से इस दौरान पौधों को विकास करने के लिए आदर्श वातावरण मिलता है। बात करें सिंचाई की तो सीताफल पौधा आसानी से सूखे की विस्तृत अवधि को संभाल लेता है।
लेकिन पौधों को गर्मी में पानी देना आवश्यक होता है, क्योंकि अत्यधिक गर्मी से इसकी पत्ती और फल गिर सकते हैं। इसकी पहली सिंचाई रोपाई के तुरंत बाद करनी चाहिए। अगर रोपाई बीजों द्वारा की गई है तो बीजों के अंकुरित होने तक खेत में पर्याप्त नमी बनाए रखने के लिए 2 से 3 दिन के अंतराल में सिंचाई करते रहिए। साल भर के पौधे के लिए 15 से 20 दिन के अंतराल में सिंचाई कर लेनी चाहिए। सर्दियों के मौसम में इसकी 20 से 25 दिन में सिंचाई करनी चाहिए और गर्मियों के मौसम में इसके पौधे की सप्ताह में एक बार सिंचाई जरूर करनी चाहिए। चलिए अब जानते हैं आप इससे कितना बिजनेस कर सकते हैं। Sitaphal के पौधे खेत में लगाने के 2 से 3 साल बाद फल देना शुरू कर देते हैं। इनके फलों के बनने की अवधि काफ़ी लंबी होती है। इसके फलों को बनने में लगभग 4 महीने का वक्त लगता है। इसके फल सितंबर माह के बाद पकने शुरू हो जाते हैं। हमेशा इसकी तुड़ाई पूर्ण रूप से पका हुआ और कठोर अवस्था में ही करें। इसके प्रत्येक पौधे से शुरुआत में 60 से 65 के आसपास फल प्राप्त होते हैं, जो पौधे की उम्र बढ़ने के साथ साथ बढ़ते रहते हैं। कुछ सालों बाद इसके एक पूर्ण विकसित पौधे से 100 से ज्यादा फल प्राप्त होने लगते हैं। आप एक एकड़ में इसके 500 के आसपास पौधे लगा सकते हैं, जिनसे Sitaphal की सालाना 30 क्विंटल के आसपास पैदावार की जा सकती है। मार्केट में इसका रेट 40 रुपए प्रति किलो तक होता है, जिससे आप लोग एक साल में एक एकड़ से 1 से 1.25 लाख तक की कमाई आसानी से कर सकते हैं। आज की इस वीडियो से जुड़ा आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा और ऐसी वीडियोस और देखने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दीजिए। इस वीडियो से संबंधित अगर आपको कुछ लेना है या उससे संबंधित और जानकारी चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से खरीद सकते हैं। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।